प्रिपिंजी नमस्ते, माने प्रधार मंत्री जी, नमस्कार, मैं एक शोत्रेपर्ण एकाईयों की ओर से आपको साधर प्रबण राम करता हूँ, मैं आद्धोगिक आर्थान चान्दपुर वारांशी से बोल रहा हूँ यहां पर 60 हेकर में A131 यूनिट्स है हमारी 10 यूनिट्स ऐस प्रकार की है जो कि पूरी तरह से एक्सपोर्ट ओरेंटेड है इनका प्रतिशित यूनिट्स का देश विदेश में अपनीस्थापित यूनिट्स है और इस कारण भायर्ष भी आते है परंतो हमारी उसमें इस्थिति ऐसे है मूर जैसी हुजाती है कि वो सुन्जरता विखेड़ता है प्रसंदता बेक्त करता है परन्तों जो वह पैर की उर्ट देखता है तो वह उदाव हो जाता है तो इस कारण जो हमारी सड़कों की स्थिती थी और हमारी एसुसीएसर के माध्यम से हम प्रशासद को और उस समय वर्तमान सरकारों को बताते थे परन्तों भूर दिहान नहीं दिया गया इस कारण से सारी पूरता के बावजूद हम लोग अपने वायर्ष को बुलाने में यहां पर डरते थे कि वो हमारी जो इस्थिती है वहां से वाकिफ होंगे और फिर वो हमारे लिए उचीत इस्थिती नहीं रहेगी परन्तों जब बरतमान सरकार आए उनके संग्यान में डाला गया अधिकारियों ने सहयो किया तो दस कवड़ द्रासी लाक रुपया हमें सेंक्सन हुए हैं और उसके साथ साथे कारे भी शुरू हो गया है मैं कारे इस्था से ही भी बोल रहा हूँ और अभी सड़क भी आप देख रहे होंगे कि सड़क पहले से टूटी फूटी थी अब कारे शुरू हो गया है आपने और दूगिक आसन चानपूर के चारों तरब यहां मनवाड़ी रेल वी स्टेशन मात्र देड़ किलूमिटर दूर है जहां पर आपने नविनी कड़ कराया प्रमुक रेल गड़ियों को यहां से सचलन कराया और लहरतारा ओवर ब्रिज से लेकर के और चौका गार तक जो कि हमारे अध्यूगासान के लिए कई गाड़ियां ट्रक्स वगर नहीं आपाते थे वांद कराया मनवाड़ी जो रेलवे स्टेशन ओवर ब्रिज पर जो करकर हुआ है तो सुधा और उद्यम्यों को हो गई है इस कराण हम उद्यम्य आपको बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं विपीन जी ये बात तो आपने कहा कि सरकार ये कर रही है सरकार वो कर रही है करना भी चाहिए और अब तक नहीं हुआ उसका करण जो नुक्षान हुआ है वो भी हम सबस सकते हैं लेकिन मैं स्वयम ऐसे चोटे चोटे उद्योगी काई यो मैं कई बार जा चुका हूँ मेरे मन में हमेशा एक शिकायत रहती है जो उद्योगी काई होती है उसके अंदर जो माली के मैनेजर बैठते हैं उसकी चमबर तो बहुत बढ़िया होती है लेकिन बाकी वहाँ देखिए अपने जो कारीगर काम करते हैं उनके खाने के लिए जगा उनके टॉयलेट और मानी जे पचीस तीस छोटी छोटी इंडस्टी है तो बहार की सफाई थोड़ी उसकी रोनक इसके प्रती एक संगटित प्रयास करते तो कोई जाटा खर्चा नहीं होता है क्योंकि आपी की अमंगनत है बहार के लोग जब आते हैं जो अंदर प्रविश्च करते हैं और वो एनवार्मेंट देखते हैं तो बड़ा ही मन को खोव होता है और मैं मामता हूँ कि आप लुगों ने विपिन जी आप तो बड़े जागरूप नागरी हैं अपने इस प्रकार से चिंताए भी की है एक परिशर की पूरी यह एक प्रकार का ऐसा एनवार्मेंट यह एक आपके कारीगर को भी घर जाने का मन न करें उसको लगे को नहीने जाना है लेकिन ऐसा करो आधा पोना केंटा बैठते हैं जरा यहां अच्छा माहोल है यह सृति हमारी बंती नहीं है यह मुझे लगता है कि ऐसे छोटे-छोटे एसोशेशन ने कुछ नों कुछ सोचना चाहिए देखिए दिवाली और तेहारों को लेकर जराब अब तो व् कि लेकिन क्या लॉकडाउन के बाद में कुछ सुधार की दिशा में क्या लग रहा है कासी में पहले तो मैं सवक्षिता के विश्यव में बताता हूं कि आध्योगी आश्थान सहकारी समिटी लिमिटेड जो की उद्दू विवाग इवं उद्यम्यों के सहयोग से बनी है औ कि इस प्रकार का हमारे हम दिशारूपन हुआ है कि हाँ पर सांती फूर्ण वाता बना रहता है यह कमी जो थी वह आपके द्वारा पूरी हो रही है करोना काल में भी हमें लॉकिन के परश्चाद भी कई प्रकार की समय की प्रतिवाद्यता थी परांतु हमारी यूनिट्स करने में इस्थानि प्रसासन ने बहुत सहयो किया हमें और लाइन पास इस करण से हमारे उत्योग चलते रहे एक कठना ही आ रहे थी कि हमारा टर्नोवर कैस्ट फ्लो या लेंदेन एक तरह से बिलकुल समाथ हो गया था किसी के पास पैसा देने के लिए नहीं रह गया था इ हम कच्चा माल पर्चेजनी करने के सिती में थे परन्तु जब आपकी स्कीम सीसी लिमिट्स को बढ़ाने की आई तो उसने संजीवनी का कारे किया और एक दरस से जो जाम पैया था वह पैया एक बार चालू हो गया तो उसके बाद से आप इस प्रकार के हम सामान इस प्रकार है और कारिकरम उसी प्रकार से अब चालू चल रहे है अब कोरोनों का कोई डर है कुछ नहीं है पंतों में मास्क और से जो भी आप हमें निर्देश दिये हैं उसका पूरा-पूरा पालन करते हैं क्योंकि हम आपको वारणसी का अभिवावक मानते हैं आप जैसा है और हम कोशिस करेंगे कि आत्म निर्भरता के लिए जो भी प्राड़क्ट हम लोग बना सकते हैं विदेशों से पी निर्भरता समाग करके देवाली पर हम कम आकर सक जहालर इस्तिमाल करेंगे पन्तु विदेशी जहालर को इस्तिमाल नहीं करेंगे ऐसा कासी में तीन चा बढ़ेंगे चलिए विपिन जी आपकी बाते सुनकर के बहुत अच्छा लगा और मैं तो क्या अभीभावक हो सकता हूं कासी का हर बेटा बेटी कासी के सच्चे अभीभावक है आज कासी जो भी है कासी वाश्यों के कारण है मेरा तो सभाग्य है कि ऐसी एक पवित्र नगरी में आप लोगों के बीच कुछ न कुछ काम करने का अवसर मिला कुछ सिखने का अवसर मिला तो मैं तो कासी का एक परकार से जीतना धन्यवाद करू उतना कम है फिर एक बार विपिन जी में आपका बहुत धन्यवाद करता हूं